हेलो एवरीवन, नमस्ते। आप सब कैसे हो? I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो आज मैं आपके लिए कुछ ख़ास लेके आई हूँ। तो आइए मैं आपको बताती हूँ। आज मैं बनाऊँगी mooli ke parathe और उस और उसके बारे में बताऊँगी mooli ke parathe कैसे बनाए जाते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। तो आइए, मैंने एक मूली ली है, उसके दो पार्ट्स किए हैं, फिर मैंने हल्का हल्का उसे ऊपर ऊपर छील लिया है और देखिए फाइनली मैंने अच्छे से साफ़ कर ली है। फिर इसे मैं कद्दूकस करूँगी। तो आप देख सकते हैं अभी मैंने कद्दूकस कर लिया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर करें। तो आइए अभी मैं इसमें गेहूँ का आटा मिलाऊँगी। आप देख सकते हैं हल्का सा नमक मिलाऊँगी स्वाद अनुसार। लाल मिर्च अगर आपको पसंद नहीं है लाल मिर्च आप स्किप भी कर सकते हैं। हाँ, गरम मसाला आप अपने अकॉर्डिंग चटपटा बना सकते हो। और मैंने पहले से ही कद्दूकस कर रखा है अदरक, धनिया, हरी मिर्च। प्लीज़ मेरी वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें मेरी वीडियो को। तो अभी आप देख सकते हैं मैं इसे अच्छे से मैश करूँगी, पूरा मैं अच्छे से इसे पूरा मिलाऊँगी। मूली, आटा, धनिया, मिर्च जो भी मैंने इसमें डाला है सारा मैं मिक्स करूँगी। तो आप देख सकते हैं इसे अच्छे से मिक्स करना है। जैसे आप आटा गूँथते हो नॉर्मल, वैसे ही आपको गूँथना है ऐसे भी। और इसमें पानी नहीं मिलाया जाता है, पानी बिल्कुल नहीं होता है इसमें, क्योंकि मूली में पानी होता है। तो इसमें हम जब भी आटा गूँधेंगे इसमें पानी नहीं डालेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा मूली का आटा गूँथ चुका है। और यहाँ पर मैं छोटी-छोटी गोलियाँ बनाऊँगी, जैसे आप रोटी के लिए बनाते हो सेम, थोड़ा सा ज़्यादा आटा लेके उसकी छोटी-छोटी बड़ी-बड़ी अपने हिसाब से आप लोइयाँ बनाओगे। फिर then उसके बाद फिर मैं इसमें आटा लगाऊँगी कि जिससे ये चिपके ना। तो अभी मैं इसे बेलूँगी। देखिए आप देख सकते हैं बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है।
अभी मैंने बेल दिया है एक पराठा तो आप देख सकते हैं। अभी मैं तवे में हल्का सा ऑयल लगाऊँगी जिससे ये चिपके ना। तो अभी आप देख सकते हैं। और आगे भी मैं अच्छी अच्छी वीडियो लेके आऊँगी आपके लिए। और जैसे आपने पहले वीडियो में मुझे प्यार दिया है, प्लीज़ मुझे अभी भी आप प्यार दें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर करें। तो अभी मैंने इसमें तेल लगा दिया है, बिल्कुल लाल लाल बना दिया mooli ke parathe. और अगर आपको भी mooli ke parathe पसंद हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। और देख सकते हैं अभी मैंने दूसरा पराठा भी डाल दिया है। सेम आपको यही प्रोसेस करना है, ऐसे ही अगर आप बनाओगे तो बहुत टेस्टी बनेगा। मैं तो अपने घर में सेम ऐसे बनाती हूँ। अगर आप लोग कोई दूसरे तरीके से बनाते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। फाइनली मेरे पराठे रेडी हो चुके हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। Bye bye, tata.